राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी ट्रेडर्स का हमारे इस परिवार के YouTube channel Green Market Official पर। दोस्तों आज हम लोग यहाँ पे सीखेंगे कि पिछले दिन को मार्केट में हम लोगों ने जो मार्किंग की थी उसके हिसाब से मार्केट का क्या रिस्पॉन्स रहा है और कल यानी कि मंगलवार को मार्केट में क्या संभावित स्थिति बनी रह सकती है जिस पे हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं Nifty 50 के analysis को और देखते हैं कि उसमें हमारा क्या स्थिति रहा था। ठीक है, तो बात करें भाई उनतीस तारीख को कि उनतीस तारीख को मार्केट में हम लोगों ने जो मार्किंग की थी पिछले दिन के मार्किंग के हिसाब से यहाँ पे मार्केट क्लोज करी थी और ठीक मार्केट यहीं पे खुली इस लेवल पे। ठीक है, तो ये मार्केट जो है भाई यहाँ खुलने के बाद थोड़ा सा मार्केट यहाँ पे टाइम स्पेंड किया। मैंने आपको ग्रुप पे यानी कि अपने टेलीग्राम पे एक स्कैल्प दिया था, वो मैंने बताया था भाई कि मार्केट जब भी इस रेजिस्टेंस लेवल पे जाएगी तो ये धड़ से नीचे गिरेगी और ये नीचे आई और यहाँ तक आई। आप देख सकते हो ये मार्केट यहाँ से यहाँ तक आई, उसके बाद वापस इस लेवल से सपोर्ट बना के मार्केट ऊपर उठना शुरू हुआ। उसके बाद मार्केट जब इस रेजिस्टेंस लेवल के पास आए तो आप देखोगे आप, आपको इस मार्केट ने एक बार रिटेस्ट दिया और रिटेस्ट देने के बाद यहाँ से बूम किया। ठीक है, यानी कि आपकी एक एंट्री स्कैल्प पे मैंने यहाँ पे दे दिया था, यहाँ पे 20-25 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ था हम लोगों को, लेकिन इसके बाद मार्केट साइडवेज होने की वजह से मैं छोड़ दिया था। यहाँ पे मार्केट में एक बूम आया, ये वाला प्रॉफिट जिसने बुक किया होगा भाई उसके तो वारे न्यारे हो गए होंगे। दूसरी बात, जब मार्केट वापस इस जोन में जहाँ पे मार्केट का रेजिस्टेंस लेवल है, तो यहाँ पे जैसे ही इस बेयरिश कैंडल बनने के बाद जब ब्रेकआउट आया तो मार्केट यहाँ से जो गिरना स्टार्ट किया, तो आप देख सकते हो कितनी बड़ी फॉलिंग बन के यहाँ पे आई है और इसमें कम से कम 30 से 40 पॉइंट का प्रॉफिट आपको मिला होगा। ठीक है, 30-40 पॉइंट का नहीं बोल सकते हो, फिर भी आपको मोटा मोटी हाँ उतना आराम से मिल ही गया था। तो यहाँ आपको बहुत बढ़िया प्रॉफिट मिल सकता था अगर आपने मेरे मार्किंग को अपने हिसाब में रखा होगा तो। और मैं आपको आप लोगों को पहले भी बोल चुका हूँ भाई कि मैं जो मार्किंग आपको दे रहा हूँ वो कोई मजाक नहीं है, इसका लेवल बहुत हाई होता है, मैं बहुत सोच समझ कर आपको देता हूँ, तो उस पर आप अपना मार्किंग को ज़रूर रखें ताकि उसका फ़ायदा आप ज़रूर उठा पाएँ, है ना। चलिए उससे पहले मैं आपको एक बात आगे बढ़ूँ उससे पहले एक बात बता देता हूँ कि ये मेरा टेलीग्राम चैनल है भाई, जहाँ पे मैं हर दिन स्टडी पोस्ट करता हूँ और आप लोगों को मैं बतलाता हूँ कि मार्केट में कब क्या और किस स्थिति पे मार्केट है और क्या चल रहा है। ठीक है, तो आप चाहो तो यहाँ पे आके अपना पेपर ट्रेड प्रैक्टिस कर सकते हो ताकि आपको आने वाले मार्केट में जो भी मूवमेंट हो वो आपको मिल सके। ठीक है, तो आप देखोगे यहाँ पे जो भी स्टडी मैं देता हूँ मार्केट में एग्जैक्ट वैसा काम होता है। कोशिश मैं करता हूँ भाई कि जो सही स्टडी वो आपको पोस्ट करता रहूँ और जिसके व्यूज़ आपको बहुत अच्छे से देखने के लिए मिलेंगे। आप अगर एक बार ध्यान दोगे तो यहाँ पे देखो मैंने लिखा था कि जब मार्केट ऊपर चल रही थी दस बज के इक्कीस मिनट पे कि भाई मैं पता नहीं कॉल साइड मेरे को ऐसा लग रहा है कि मार्केट ट्रैप कर रहा है, हो सकता है मार्केट गिरेगा। तो आप देखोगे ये फॉल आया था तुरंत, यहाँ ऊपर मार्केट रेजिस्टेंस के आसपास थी लेकिन यहाँ से मार्केट धड़ से गिरी थी। उसका प्रॉफिट मैंने स्कैल्पिंग पे बुक भी किया था।
तो ऐसे यहाँ पे आपको हर चीज़ बता दिया जाता है। तो जो लोग भी नए बंदे हैं, आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हो तो green underscore trader twenty six पे आप मेरे को सर्च करना, मिल जाऊँगा मैं। अन्यथा आप मेरे यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में चले जाना, वहाँ पे मेरे ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ भी आप मेरे को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं वापस अपना analysis और चलते हैं। Nifty Bank का जो मेरा भाई जो मार्किंग था वो तो गड़बड़ा गया है, तो इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ, फ्रेश मैं इसमें मार्किंग कर दूँगा। बात रही निफ्टी की, तो निफ्टी में ये जो जोन है, अब इस पर हम लोग, इसके ऊपर हम लोग मार्क करेंगे कि कल मार्केट में क्या मूवमेंट आ सकता है, ठीक है। तो चलिए, तो जो भी मार्किंग है, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, मार्किंग कैसे करते हैं वो पहले आप सीखो, क्योंकि अगर आप मार्किंग करना सीख गए तो सब कुछ आपके हाथ में आ जाएगा। तो मैंने ये जो ये जो स्केल देख रही है आपको, जिसको नहीं आता मैं बता देता हूँ। यहाँ पे जाना है आपको टूल्स पे, ठीक है। यहाँ पे आप देखिएगा तो प्राइस रेंज आएगा आपको। अब यहाँ से कम से कम ज़्यादा नहीं, डेढ़ सौ पॉइंट का मार्किंग आपको करना है ऊपर साइड, डेढ़ सौ पॉइंट हो गया, ठीक है। ये पहली मार्किंग हुई ऊपर साइड के लिए, और सेम टू सेम आपको नीचे साइड के लिए करनी है, तो नीचे साइड भी आपको 150 पॉइंट का टारगेट ले लेना है, ठीक है। 150 पॉइंट का टारगेट आपको मान के चलना है कि यहाँ तक, मतलब ये जो मैंने मार्क किया इसका मतलब क्या हुआ कि मार्केट की जो मूवमेंट होगी इसी जोन में होगी, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक के बीच में, ठीक है। और उसी पे आपको स्कैल्प भी करना है या पोजीशन ट्रेड भी करना है। बात रही इन लाइंस की, तो इनको मैं अभी रिमूव करता हूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ कि कैसे मार्केट में आपकी मार्किंग होनी है। आप देखो कि इतने सारे मैंने मार्किंग की है, बट एक्चुअली में मार्केट जो काम किया है इसी लाइन पे किया होगा। तो भाई देखिए यहाँ पे हम लोग जो मार्किंग करेंगे वो इसी डेढ़ सौ जो प्राइस है डेढ़ सौ पॉइंट का, उसके ऊपर नीचे ही मार्किंग करेंगे, ठीक है। तो कायदे से अगर देखा जाए तो देखिए पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम यूज कर रहे हैं, ये बात आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अरे पहले नेट मेरा कनेक्ट हुआ कि नहीं हुआ जी? हाँ हुआ है जी, रिफ्रेश कर लेते हैं जी। कौन सा मोड़ आया जिंदगी के सफ़र में। चलिए तो किए थे सब हट गया। <clears throat> इसी पे करते हैं फिर से। तो करना कुछ नहीं होता है भाई मेरे। अरे यार ये क्या खुल गया, Nifty फिफ्टी का चाहिए चचा, Nifty फिफ्टी का ही चाहिए मेरे को। चलो आ गया, आ गया, आ गया, आ गया, आ गया। देखिए तो करना यहाँ पे क्या है कि इस डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास में आपको देखना है कौन सा बढ़िया वाला रेजिस्टेंस लेवल है और कौन सा बढ़िया वाला सपोर्ट लेवल है। तो कायदे से अगर आप देखोगे तो ये जो लेवल है, ये लेवल देख रहे हो आप, इसको बार बार मार्केट ने टेस्ट किया, इसके इसीलिए मैं इसको ज़्यादा वैल्यू नहीं दे रहा हूँ। सो इसको मैंने मार्क करके रखा है भाई, ये वाला लेवल जो है ये इंपॉर्टेंट है। तो आपको एक रेजिस्टेंस लेवल जो आपको बनता हुआ दिखेगा वो आपको इस लेवल पे देखते बनता हुआ दिखेगा उन्नीस हज़ार आठ सौ के लेवल। तो जो रेजिस्टेंस उसको हम लोग हम लोगों को कैसा करना है, हमेशा रेड, और उसके ऊपर वाला ये हम लोग अभी हटा देते हैं, ठीक है, इसका ज़रूरत नहीं है। इतना ऊपर मार्केट शायद नहीं आएगा, नहीं आना मुश्किल है थोड़ा सा, बट अगर आ जाएगा तो और अच्छा बात है। लेकिन शायद देखते हैं, हम लोग अभी एनालाइज कर लेंगे कि जाएगा कि नहीं जाएगा। थोड़ा सा आप लोग वेट करिएगा, पेशेंस रखिएगा भाई, ठीक है, और पूरा वीडियो देखिएगा तभी आपको सब कुछ क्लियर होगा। तो एक रेजिस्टेंस लेवल हो गया चचा ये, दूसरा हमारा ये जो सपोर्ट लेवल है अभी भी ये इम्पोर्टेंट है एक तरीके से, यहाँ पर मार्केट ने बहुत बढ़िया रेजिस्टेंस बनाया है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि इसको थोड़ा सा आप ऊपर लेके जा सकते हो इस लेवल तक, 750, ठीक है, यहाँ पे एक लेवल रहेगा ही रहेगा, और एक लेवल आपका इम्पोर्टेंट जो बनता मुझे को दिख रहा है वो आपको ये वाला है, ठीक है। तो मैंने जो बनाया है उसका फ़ायदा देखना आपको बहुत ज़बरदस्त होएगा कि अगर मार्केट इसके ऊपर होल्ड करेगा तो फिर ये वाला टारगेट आपको देखने के लिए आराम से मिलेगा, यहाँ से यहाँ तक का, और जो कि आप देखोगे तो लगभग लगभग सत्तर, सत्तर पॉइंट का या अस्सी पॉइंट का टारगेट है। यानी कि इसमें अगर मार्केट ऊपर निकलना शुरू करेगा तो आपको कम से कम आपके स्ट्राइक प्राइस पे तीस से चालीस पॉइंट का प्रॉफिट देगा ही देगा, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया रेजिस्टेंस लेवल, इससे ऊपर हम लोगों को नहीं जाना है आज, कल मतलब कि कल के लिए, क्योंकि मार्केट दो दिन के बाद खुलेगा तो हो सकता है गैप डाउन खुले, लेकिन गैप डाउन खुलेगा या गैप अप हम तुरंत पे बता रहे हैं आपको, थोड़ा सा लाइन पर रहिए। अब आगे देखिए, ये लेवल टेस्ट हो चुका है भाई दो दो बार, तो अब हम लोग नीचे आएंगे थोड़ा सा, ठीक है, इस लेवल पे आ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये लेवल सपोर्ट का लेवल रहेगा, इसलिए इसको हम लोग क्या करेंगे, ग्रीन कर देते हैं। सपोर्ट हमेशा कैसा रखना है आपको, ग्रीन रखना है, ठीक है, और रेजिस्टेंस हमेशा रेड रखना है। तो कम से कम दो से तीन सपोर्ट और दो से तीन रेजिस्टेंस लेवल आपको मार्क करने हैं भाई। तो यहाँ पे कर मार्केट जहाँ पे बंद हुआ इसके आसपास में तो हम लोगों को यही दिख रहा है, लेकिन थोड़ा सा आप छोटा करके देखो देखोगे तो पीछे दिन का जो मेन सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है वो आपको यहाँ पे बनता हुआ दिखेगा। तो देखोगे तो ये वाला लेवल अभी तक एक बार ही टेस्ट हुआ, तो ये तो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, तो इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर मार्केट इस जोन में आ जाती है तो बेझिझक आप बाइंग कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा ठीक है। और ये लेवल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इधर मार्केट अभी नहीं आया है तो इधर हम लोग उतना ध्यान नहीं देंगे। मेन हमारा जो ये जोन है, ये जो जोन है यही है, फ्री जोन बोलोगे तो ये वाला है, इसमें साइडवेज ना रहे मार्केट खाली, ठीक ना। तो आपको बढ़िया जो जोन मिल रहा है काम करने के लिए, एक ये वाला जोन मिल रहा है, एक ये वाला जोन मिल रहा है। यहाँ पे मार्केट तो डिसाइड करेगा कि मार्केट को ऊपर जाना या नीचे। अगर मार्केट कल के दिन में ऊपर निकलता है और यहाँ से रेजिस्टेंस बना के, रेजिस्टेंस से टक्कर खा के नीचे आएगा, तो आप देखोगे कम से कम उन्नीस हज़ार छः सौ सत्तर पचहत्तर से लेके उन्नीस हज़ार पाँच सौ साठ, यानी कि लगभग लगभग एक सौ पाँच दस पॉइंट का फॉलिंग आएगा, जिसमें से अगर आप होल्ड करते हो हिम्मत करके भाई, तो आपको कम से कम साठ से सत्तर पॉइंट का प्रॉफिट भी मिल जाएगा। तो आप इस पर डिपेंड करता है कि मार्केट का ट्रेंड क्या होएगा, लेकिन मेरे हिसाब से मार्केट नीचे ही आना चाहिए या नीचे ही खुलना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट नीचे खुलेगा, तो देख लेते हैं ये कितना हद तक नीचे जा सकता है। और मार्केट का तो <clears throat> यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा कि पिछले दिन के हिसाब से, यानी कि जब हम लोगों को ट्रेंड देखना होता है तो हम लोग क्या करेंगे, पहले एक दिन के टाइम फ्रेम पे जाएंगे और एक दिन के टाइम फ्रेम पे मार्केट बड़े लेवल पे क्या बोल रहा है वो समझिए। देखिए ये जो है इसको पहले हम लोग हाइड कर देते हैं, तब आपको समझ में आएगा। देखिए अभी आप मुझे क्लियर कट बताओ, मैंने आपको उसी दिन बोला था कि भाई साहब मार्केट यहाँ पे इसको इंगल्फ किया है, यानी कि मार्केट ने डिसीजन बना लिया है कि वो नीचे आएगा। तो देखो कि मार्केट ऊपर गया था और फिर धड़ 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 नीचे आ गया था, ठीक है। तो ये इसने साफ इंडिकेशन दे दिया कि मार्केट को नीचे आना चाहिए, ठीक है। अब आपका जो मेन ब्रेकआउट लेवल है जिस पे मार्केट डिसाइड करेगा कि मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, तो मैं आपको यहाँ पे एक नॉर्मली आपको पेंट करके बता देता हूँ कि ये जो कैंडल है भाई, ये जो कैंडल आप देख रहे हो ना भाई, आ, ये कैंडल आपके लिए बहुत बड़ा फैक्टर है, यकीन मानो आप। अगर इस कैंडल, ये जो कैंडल है यही आपको डिसाइड करेगा अगर अगला दिन मार्केट यहाँ, जैसे यहाँ पे बंद है ना अभी, यहाँ से मार्केट खुलती है और इधर नीचे कैंडल बना देता है बेरिश, ठीक है। तो ये इसको कंटिन्यू रखेगा और ये नीचे आएगा, कहाँ तक आएगा, इस लेवल तक। और ये लेवल कौन सा है देखो आप यहाँ पे उन्नीस हज़ार तीन सौ का, ठीक है। ऑलरेडी मार्केट उन्नीस हज़ार पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ के लेवल पे पाँच सौ का टच कर चुका था, हम लोगों का टारगेट साढ़े चार सौ का था, तो लगभग लगभग उस जोन तक मार्केट आ चुका था। अभी अगर मार्केट यहाँ से रिवर्स होता है, लेकिन क्यों रिवर्स होएगा, रीज़न क्या हो सकता है? तो अगर वैसे आप देखोगे तो रिवर्सिंग का चांसेस मुझे कम लग रहे हैं यहाँ पे। क्यों कम लग रहे हैं वो मैं बताता हूँ आपको। देखिए अगर कायदे से आप देखोगे तो मैंने उस दिन भी आपको बतलाया था भाई, ठीक है, कि ये जो पैटर्न बनता हुआ आप देख रहे हो, इसको नीचे करता हूँ, तो यहाँ पे मार्केट देखिए इस जगह पे है, तो इसका हाई है लगभग लगभग अस्सी का, मार्केट इसके भी ऊपर निकल के गया, लेकिन हाई है इसका लगभग लगभग छिहत्तर का। साफ साफ बोल रहा है कि मैं गिरूंगा, और ये मार्केट गिरा, गिर गया।
आरएसआई का लेवल कम से कम अभी कायदे से अगर आप देखोगे तो यहाँ पे है ये लेवल, यहाँ पे है, ठीक है, यानी कि लेवल लगभग चालीस के, और ये लेवल इतना ही ऊपर आया है फिर भी मार्केट लेवल लगभग तैंतालीस के बयालीस के, मतलब इससे तो ऊंचा ही दिखा रहा है। तो इधर से आप देखोगे भाई तो थोड़ा सा बुलिश नज़रिया रख रहा है। तो इसीलिए मैं यहाँ पे आपको एक एक बात मैं बताना चाहता हूँ, वो आप ध्यान दो इधर। अगर ये लाइन, ये जो आप देख रहे हो क्रॉस लाइन, मतलब ट्रेंड लाइन जब वो यहाँ से बनाओगे ऐसे करके, ठीक है, ये लाइन में अगर मार्केट ऐसे करके नीचे आके रिटेस्ट करता है तो आपको ये फॉल देखने के लिए मिलेगा, जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है। तो अभी शॉर्ट पॉइंट के शॉर्ट पॉइंट के हिसाब से आप देखोगे तो आपको यहाँ पे एक चीज़ देखने के लिए मिल जाएगा भाई कि ये कैंडल जो है, जो मैंने अभी आपको बतलाया, ये कैंडल जो है ये डिसाइड करेगा मार्केट को बुलिश होना या बेरिश, क्योंकि अगर इसके ऊपर मार्केट निकलना शुरू होता है तो ये तुरंत फिर मार्केट इस गैप को फिल करेगा, और अगर इसके नीचे निकलता है तो फिर लास्ट जो सपोर्ट बना सकता है वो इसी लेवल पे आके बना सकता है, यानी कि इस लेवल पे उन्नीस हज़ार तीन सौ के लेवल पे, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अगर मार्केट कल गैप डाउन खुल जाता है इधर इस कैंडल को, ये जो जो कैंडल लास्ट डे का जो कैंडल है इसको अगर तोड़ के मार्केट नीचे आ जाता है तो आप थोड़ा सा उम्मीद रखना कि मार्केट नीचे ही आ जाएगा और ऊपर होल्ड करेगा तो फिर आप इसको यहाँ पे स्टेबल होने देना, क्योंकि एक जो सपोर्ट लेवल आपको बनता हुआ दिख रहा होगा वो ये वाला लेवल है, ठीक है। तो यहाँ पे मार्केट अगर सपोर्ट करके बनाता है तो ये मार्केट फिर से बूम कर सकता है ऊपर साइड के लिए, ठीक है। क्योंकि आरएसआई के हिसाब से भाई मेरे आरएसआई के हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हो तो दोनों का दोनों लेवल एकदम सेम टू सेम है, मतलब मार्केट अपने आप को ऊपर होल्ड करने का कोशिश कर रहा है। तो बुलिश बनने के चांसेस तभी हैं जब मार्केट इस कैंडल यानी कि लास्ट दिन, दिन के कैंडल के ऊपर होल्ड करता रह जाए, तब आप बुलिश बनना, नहीं तो मार्केट नीचे आएगा 200% गारंटीड, ठीक है। तो ये ट्रेंड है हमारा मार्केट का फ़िलहाल अभी। तो देखिए हर दिन मैं आपको बताता हूँ कि इस कैंडल के बाद क्या होगा, इस कैंडल के बाद क्या होगा, तो तभी आप लोग अपना पोजीशन भी बनाओ। ऐसा नहीं कि हड़बड़ी में आप पोजीशन बना लिए अरे बाप रे इसके ऊपर खुल गया मार्केट तो ऊपर ही जाएगा, ऐसा नहीं है भाई। हो सकता है कि इस एरिया में खुल के मार्केट नीचे आ जाए, इतना बड़ा गैप दे दे, नीचे दे दे, तो वहाँ पे फिर आप ट्रैप हो जाओगे। तो ट्रैप नहीं होना है, आपको ध्यान देना है, ठीक है। ऑलरेडी मार्केट ने 20 दिन के मूविंग एवरेज को तोड़ के नीचे आया है और 50 दिन के मूविंग एवरेज को तोड़ने का कोशिश कर रहा है, अगर इसको तोड़ दिया तो फिर मार्केट और गिरेगा, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान देना, मार्केट जब तक ट्रेंड डिसाइड नहीं करे तब तक आपको बड़ा ट्रेड मिलेगा ही नहीं मिलेगा, मतलब भूल ही जाओ आप। स्कैल्पिंग करते हो तो फिर करो, उसमें तो कोई मतलब ही नहीं है कि आप कौन सा ट्रेंड पे काम कर रहे हो। क्योंकि अगर मैं आपको स्कैल्पिंग की बात बताता हूँ, देखो भाई एक मिनट का टाइम फ्रेम पे आप स्कैल्प करोगे ज़्यादा से ज़्यादा क्या करोगे, है ना। जो मेन है फैक्टर वो एक मिनट है।
तो आप एक दिन के टाइम फ्रेम पे देखोगे तो मैं आपको दिखाता हूँ, मान के चलो ये मेरा मार्किंग है भाई, ठीक है। अभी आप सपो, सपोज करो कि आपका ये सपोर्ट लाइन था या रेजिस्टेंस लाइन था, जो भी था, मार्केट यहाँ तक आया, आपको लगा कि मार्केट गिरेगा कि नहीं गिरेगा भाई पता नहीं, बट जैसे ही मार्केट इसको तोड़ा, ठीक है, आपको तो वेट करना है क्योंकि ये सपोर्ट लाइन है, यहाँ से मार्केट उठ भी सकता है गिर भी सकता है, ठीक है। तो मार्केट देखो इस कैंडल को, एग्जैक्टली इस कैंडल को क्या किया, इंगल्फ किया, इंगल्फ किया। अब इसके बाद आप देखोगे कि यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल था, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट बना रखा था ऑलरेडी, तो इस जगह पे जाने के बाद मार्केट को रेजिस्टेंस मिला, मतलब कि रिजेक्शन मिला, तो ये कैंडल कैसा बना, फिर दोबारा इसको इसने तोड़ दिया, फिर से सपोर्ट लेने के बाद जब मार्केट कंफर्म कब करेगा, जब भी आपको ब्रेकआउट मिलेगा तो आप ध्यान देना भाई मेरे, ठीक है, ये बात आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि वहाँ पे मार्केट टाइम बिताएगा, अगर इसके बाद बड़ा मोमेंट आना है तो। यहाँ पे मार्केट इस टाइम फ्रेम में टाइम बिताया है, और भी देख लो आप, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ जहाँ पे मार्केट को क्या करना होगा, ब्रेकआउट देना होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे टाइम बिताया है मार्केट, यहाँ पे बढ़िया सपोर्ट बनाने की कोशिश किया है, तो ऐसा बहुत जगह देखने को मिलेगा। अगर उसके बाद आप अपना पोजीशन बनाते हो ना, यकीन मानो को बहुत बड़ा प्रॉफिट आएगा, बहुत बड़ा। यहाँ भी देखो टाइम बिताया, नीचे गिरा। तो इस चीज़ का आप लोग थोड़ा सा वैल्यू करो और उसी के हिसाब से ट्रेड किया करो, ठीक है। चलो उम्मीद है कि स्कैल्पिंग का जो दृष्टि वो आपको समझ में आ गया। इसमें कोई मतलब नहीं है कि आप बियरिश हो कि बुलिश हो, मतलब मार्केट आपके लिए बियरिश है या बुलिश है, कोई मतलब ही नहीं है। अब तो कहीं भी स्कैल्प कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे अगर आपने स्कैल्प किया होता तो एक मिनट में आपको इतना बड़ा प्रॉफिट मिल गया रहता, कम से कम 10 से 15 पॉइंट का, बहुत बड़ा प्रॉफिट है, है ना। तो स्कैल्पिंग का कोई इशू ही नहीं है, उसमें ट्रेंड का कोई मतलब नहीं है। अगर ट्रेंड आप अगर आप ट्रेंड के फेवर में चल गए तो आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट मिलेगा। जैसे एग्जांपल के लिए मैं देता हूँ, यहाँ पे हमारा क्या कहानी है भाई साहब, हम लोगों की क्या कहानी है कि मार्केट क्या करेगा, सपोर्ट लेवल पे अगर मार्केट ने ब्रेकआउट दिया है, मतलब कि ट्रेंड बना रहा है, तो फट से यहाँ प्रॉफिट मिल जाएगा आपको, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखो मार्केट यहाँ पे क्या है, बुलिश है। <clears throat> कैसे बुलिश है, यहाँ पे R S I, R S I बोलता हूँ, यहाँ पे जो मार्केट में ये देख रहे हो मूविंग एवरेज, इसने क्रॉस ओवर किया, ठीक है। अब आपको प्रॉपर ब्रेकआउट इस लेवल पे मिला होगा, ये जो लेवल है देख रहे हो, यहाँ से हाई बना था मार्केट ने, ठीक है, 29 तारीख को यहाँ पे हाई बना था, इसके ऊपर मार्केट ने रिटेस्ट किया वापस और उसके बाद बूम किया, तो अब ट्रेंड के फेवर में आ गया, तो आपको ये वाला प्रॉफिट तुरंत मिल गया, ये वाला प्रॉफिट तुरंत मिल गया, तो आप खुशी खुशी पगला जाओगे कि भाई मेरे को ट्रेंड का फ़ायदा मिला। तो इस ट्रेंड को पहचानने के लिए ही मैं आपको सिखा रहा हूँ कि जब तक प्रॉपरली मार्केट सपोर्ट रेजिस्टेंस को ना वैल्यू दे तब तक आपको एंट्री नहीं बनाना है, नहीं तो आप छोटे-छोटे प्रॉफिट कर पाओगे, बहुत छोटे-छोटे। तो थोड़ा सा पैसेंस रखो मार्केट में, आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट आएगा निकल के। समझ गए आप मेरी बात?
चलिए, तो मार्किंग का जो तरीका है मैंने आपको सिखा दिया है, उम्मीद है आप समझ रहे होंगे। और अगर किसी तरह का कन्फ्यूज़न होता है तो बेहिचक आप मेरे टेलीग्राम पे आके मेरे को मैसेज करो, या ये जो वीडियो देख रहे हो इस पर आप मेरे को comment करो। चलो अब हम लोग आते हैं भाई Nifty Bank पे। Nifty Bank की जो मार्किंग है उसको भी हम लोग कर ही लेते हैं। तो मैं जो आपको एक जोन देता हूँ वो मैं देता हूँ साढ़े तीन सौ पॉइंट का, ठीक है, ज़्यादा नहीं देता मैं, साढ़े तीन सौ पॉइंट का मूवमेंट मैं कैप्चर करना चाहता हूँ कि अगर इसमें मूवमेंट हो भी इंडेक्स पे तो साढ़े तीन सौ पॉइंट हो, उससे ऊपर मुझे नहीं चाहिए, ठीक है, उससे ऊपर का प्रॉफिट मेरे को नहीं बचेगा। तो मैं एक ये जोन डिसाइड कर लिया कि मेरे को साढ़े तीन सौ पॉइंट इधर आ गए। अब सेम टू सेम मैं साढ़े तीन सौ पॉइंट का मैं नीचे ले आऊँगा। चलो साढ़े तीन सौ लगभग लगभग ये हो गया। चलो इस जोन में इतना तक हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे जो प्रॉपर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है उसको मार्क करना है। ध्यान ये देना है कि जो लेवल एक आध बार ही ये हुआ है, मतलब टेस्ट हुआ है, उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंट देना है। जैसे यहाँ पे ये लेवल, इस लेवल पे एक बार टेस्ट हो चुका है, आप इसको वैल्यू दो क्योंकि यहाँ तक मार्केट दोबारा नहीं आया है, मतलब कि ये अभी भी यहाँ पे पेंडिंग ऑर्डर्स हो सकते हैं, ठीक है। तो एक, एक ये लेवल हो गया हमारे लिए इंपॉर्टेंट, इसको हमने मार्क कर दिया, ठीक है, एज ए सपोर्ट, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, मार्केट जहाँ क्लोज हुआ उसके नीचे हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। तो लगभग लगभग चवालीस हज़ार दो सौ के लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसको हमने मार्क कर दिया। <clears throat> अभी बहुत सारे बंदे आपको बोलेंगे ना कि सर यहाँ पे, मतलब बहुत सारे जो बंदे पढ़ाते होंगे या यूट्यूब पे बनाते होंगे वीडियोस, वो आपको बोलेंगे कि सर जी यहाँ पे तो डब्लू पैटर्न बन रहा, ठीक है, यहाँ डब्लू पैटर्न बन रहा, मार्केट ने यहाँ पे रिटेस्ट भी करा, ये बूम करेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर एल्गोज ने ये ट्रेंड देख लिया होगा तो वो जाहिर सी बात है इसमें बहुत सारे एंट्री बनाएंगे और ये मार्केट ऑलरेडी गैप अप खुल जाएगा, तो आपकी तो प्रॉफिट बुकिंग हो गई। अब डब्लू पैटर्न के आधार पर आप अगले दिन ट्रेड बनाओगे तो आपको लॉस होगा, है कि नहीं? समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो बात मेरी? समझ देखिए, तो ऐसा नहीं करना है कि पिछला दिन आप ग्राफ देखो, अगर हाँ आपने अगर इसी दिन यहाँ पे एंट्री बना दी होती तो मे भी आपको एक छोटा प्रॉफिट मिल जाए, ठीक है, यहाँ पे इस आसपास खुल जाए तो आपको अच्छा खासा कुछ प्रॉफिट आ जाए पचास साठ पॉइंट का बैंक Nifty में, तो पॉसिबल हो सकता है, ठीक है। लेकिन ओवरनाइट पोजीशंस जल्दी होल्ड नहीं करने चाहिए, ये बात आप लोग अपने दिमाग में बैठा लो। ओवरनाइट पोजीशंस पे आपको काम करने की ज़रूरत नहीं है, हम तो कभी सजेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है, कि आप ओवरनाइट पे जाओ। ओवरनाइट बहुत रिस्की होता है भाई मेरे, जिसको जाना है आप जाइए, लेकिन थोड़ा संभल कर, वरना आपको सिर्फ लॉस देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो ये बात आप लोग ध्यान देना, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोग आते हैं, इसको हम लोग फिर से मार्क करते हैं, सॉरी साढ़े चार सौ पॉइंट का मार्क करके रखा है, इसको हटाओ, फिर से मार्क कर लेता हूँ मैं, ठीक है। चलो पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है हमारे पास और साढ़े तीन सौ पॉइंट लेनी है यहाँ से मैं।
ये हो गया मेरा साढ़े तीन सौ पॉइंट लगभग लगभग, और नीचे साइड में हम लोगों को लेना है साढ़े तीन सौ पॉइंट। ये आप खुद से भी करने सीख जाओ, ठीक है। मैं यहाँ पे बता देता हूँ इतना डिटेल में इसलिए ताकि आप लोग सीखो। <clears throat> चलिए, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ढूंढने हैं आपको, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। तो एक मैंने यहाँ पे बताया कि ये वाला लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप इसको मार्क करके चलो। रेजिस्टेंस की बात करोगे तो जहाँ से मार्केट एक ही बार, मतलब यहाँ भी टेस्ट नहीं हुआ है दोबारा, यहाँ भी नहीं टेस्ट हुआ है, लेकिन साढ़े तीन सौ के लेवल पे जो बेटर वाला बन रहा है वो आपको यहाँ पे बनता हुआ दिख रहा होगा, तो इसको आप रेजिस्टेंस लेवल मानो, तो रेड कर दो, ठीक है। फिर सेकेंड रेजिस्टेंस कहाँ पे बनता हुआ दिख रहा होगा आपको, ये वाला लेवल, क्योंकि यहाँ पे मार्केट ने एक ही, यहाँ भी एक ही बार आया मार्केट, तो आप लगभग लगभग इस सीध में देखोगे तो यहाँ पे मार्केट रिटेस्ट किया, यहाँ सपोर्ट बनाया, तो ये लेवल आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये लेवल, ठीक है, यहाँ मार्क कर दिया, दो हो गए काफ़ी है। अब नीचे की बात भी कर लेता हूँ मैं, तो नीचे की बात करोगे तो एक, एक तो ये हो गया सपोर्ट, दूसरा सपोर्ट लेवल आपको ये बनता हुआ दिख रहा होगा, तो इसको कर दो, और इसको क्या करना है आपको, ग्रीन करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो बीच का जो जोन है, अब देखोगे बहुत बड़ा गैप है, 400 से लेके लगभग आठ साढ़े आठ सौ, मतलब कि लगभग साढ़े चार सौ पॉइंट का गैप है। तो ऐसा नहीं कि मार्केट इतना बड़ा मूव दे देगा या इतना नीचे का मूव दे देगा, ठीक है। तो मैं ये गैप इसलिए खाली छोड़ता हूँ भाई ताकि अगर मार्केट कल नीचे खुलता है तो आप यहाँ पे रेजिस्टेंस मार्क कर सकते हो। रेजिस्टेंस कैसे मार्क करोगे, यहाँ पे सपोर्ट बनाया, यहाँ पे सपोर्ट बनाया, ठीक है, यहाँ पे रेजिस्टेंस बनाया है, तो आप इस लेवल को मार्क कर दोगे फट से कि ये हमारा क्या है, सपोर्ट है या रेजिस्टेंस है, वो मार्केट के नीचे या ऊपर खुलने पर डिपेंड करेगा। इसलिए इसको आप वाइट कर लो ताकि कन्फ्यूजन ना हो, वो बाद में आपको डिसाइड करना होगा सपोर्ट है या रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो ये आपके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा एक मूव कैप्चर करने के लिए। यानी कि देखो जो मैंने जो मार्क करा है इसका मतलब ये है कि अगर मार्केट इसके ऊपर होल्ड करता है तो आपको ये प्रॉफिट देखने के लिए मिल ही जाएगा, अगर इसके नीचे होल्ड करता है तो मार्केट में आपको ये प्रॉफिट, मतलब बुकिंग का ये टारगेट है, ये टारगेट है हमारा, इतना दूर का टारगेट ले लेना है, इतना दूर का टारगेट ले लेना है, ये ये प्रॉफिट आपको मिल जाएंगे, ठीक है। बाकी आप कितना रिस्क लेते हो ये आपके ऊपर है। यानी कि अगर आपको आपने मान के चलो यहाँ पे मार्केट ने एंट्री बनाया और नीचे गिरना स्टार्ट किया, अब आपने यहाँ पे देख लिया, तो अगर आप रिस्की ट्रेडर हो तो यहाँ तक का रिस्क लोगे, ठीक है, नहीं तो आप यहाँ पे वेट करोगे कि मार्केट यहाँ पे बुलिश बने तो मुझे यहाँ तक का टारगेट देखने के लिए मिल जाए, वरना क्या करेगा मार्केट, फिर से आपको लगेगा कि नहीं मार्केट बियरिश है, मतलब कि आप तो ओ आई देख ही लोगे, ऑप्शन चेन देख ही लोगे, तो फिर यहाँ पे मार्क करोगे कि मार्केट यहाँ पे आ गया है तो यहाँ से रेजिस्टेंस बना के फिर से सपोर्ट करा, रेजिस्टेंस से टक्कर खा के फिर से नीचे निकल सकता है मार्केट। क्यों यहाँ पे बनाओगे तो देखोगे यहाँ पे रेजिस्टेंस, यहाँ पे सपोर्ट बनाया मार्केट, ऊपर उड़ा, यहाँ से ब्रेकआउट करके यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम किया है, यहाँ पे सपोर्ट और यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम किया, यहाँ सपोर्ट का काम किया है। तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है। तो ये आप लाइव मार्केट में खींचना कि मार्केट किस हिसाब से अपने आप को दिखा रहा है, क्योंकि हम आज कैसे बता दें आपको कि कल मार्केट में 200% क्या होने वाला है, ऐसा कोई नहीं बता सकता, कोई मैया का लाल बता नहीं सकता भाई, ठीक है, ये कोई नहीं बता सकता। एक लंबे टाइम फ्रेम पे डिसाइड करके बता सकता है मार्केट कि हाँ भाई 10 दिन के अंदर मार्केट इतना ऊपर जा सकता है, 20 दिन के मार्केट ऊपर इतना ऊपर जा सकता है, लेकिन अभी 15 मिनट में मार्केट क्या करेगा सो कोई नहीं बता सकता, इम्पॉसिबल है, तो वो चीज़ें आप लाइव मार्केट में ही अपना नोट करना, समझ गए बात को मेरी, ठीक है। किसी के हवा हवा में मत उड़ जाना आप लोग, नहीं तो सिर्फ पछतावा होएगा आपको। चलिए ओ आई देख लेते हैं, ओ आई क्या बोलता है भाई। तो मंगलवार है उस दिन, ठीक है, मंगलवार यानी कि ट्यूसडे है, तो ट्यूसडे को यार ये मुर्गी उर्गी यहाँ का लोग N S E option chain, जो भी मैं ऑप्शन से देख, देखता हूँ भाई आपको मैं एन एस ई की साइड से बताता हूँ, क्योंकि ये ज़्यादा रिलायबल मुझे लगती है और सटीक इन्फॉर्मेशन मिल जाता है हम लोगों को यहाँ पे, ठीक है, तुरंत जो भी होता है फैक्चुअल मिलते हैं हमें यहाँ पे। अब वीडियो यहाँ पे लंबा बन जा रहा है तो आप लोग थोड़ा सा मेरे को साथ देना भाई, मैं सिखा रहा हूँ इसलिए वीडियो लंबा बन रहा है। आपके पास टाइम नहीं तो आप वीडियो को थोड़ा स्पीड करके देख लेना, पर देखना पूरा, ठीक है। ये मैंने दो चीज़ यहाँ पे मार्क कर रहा हूँ, पुट साइड और कॉल साइड। अच्छा सॉरी मैंने गलत मार्क कर दिया है, पुट साइड और कॉल साइड। पुट साइड को हम लोग ग्रीन लेके चलते हैं क्योंकि ये मार्केट को उठाने का काम करता है, और कॉल साइड मार्केट को गिराने का काम करता है। ध्यान देने वाली बात क्या है यहाँ पे ऑप्शन, ऑप्शन चेन में कि ये जो जोन है, मतलब कि ये जो स्ट्राइक प्राइस चल रही है, ठीक है, तो अगर पुट साइड आप देखोगे तो इधर जिधर वाइट वाइट दिख रहा है, इधर डार्क साइड नहीं, इधर वाइट वाइट जिधर दिख रहा है उधर आपको देखना है कि कितने कितने लोग बैठे पड़े हैं, कम से कम पाँच स्ट्राइक प्राइस पे कौन कौन से स्ट्राइक पे कितने लोग बैठे पड़े हैं। तो जोड़ोगे तो लगभग लगभग यहाँ पे आपको मिल रहा है लगभग लगभग पाँच साढ़े पाँच लाख का क्वांटिटी, मतलब कि ओ आई, और यहाँ पर आपको मिल रहा है लगभग लगभग चार साढ़े चार लाख का। तो कायदे से आप देखोगे तो भैया मार्केट बुलिश है या बियरिश है ये आपको बता देगा, ठीक है। दूसरी बात कि अगर आपको देख रहे इधर इधर धीरे धीरे जनसंख्या बढ़ रहा है तो मार्केट में मार्केट को गिराने के लिए लोग तैयारी कर रहे हैं, और इधर जनसंख्या अगर बढ़ रहा है चेंज इन ओ आई, ठीक है, तो इसका मतलब ये कि मार्केट को उठाने के लिए लोग बढ़ रहे हैं। तो ये इसको ट्रेस करना है तो आप लाइव मार्केट में करना, जिसके हिसाब से आपको पता चलेगा कि मार्केट में करंट पीसीआर क्या है, ठीक है। पीसीआर मतलब क्या होता है, कुल पॉट सॉरी कुल सॉरी यार फक कॉल पुट रेशियो, ठीक है। तो कॉल पुट रेशियो आपको यहीं से पता चलेगा। इधर ज़्यादा लोग हैं पुट साइड, मतलब कि क्या है, मार्केट बुलिश है, और कॉल साइड अगर ज़्यादा लोग बैठे हुए हैं मतलब कि मार्केट बियरिश है, मार्केट गिरेगा। ये क्या है, कॉल को सेल करने वाले, कंफ्यूज मत करिएगा, ये कॉल को सेल कर रहे हैं मतलब कॉल को गिरा रहे हैं, तो आपको किधर जाना पड़ेगा, पुट साइड, यानी कि इधर वाला डाटा देखना पड़ेगा। मतलब कि अगर इधर कॉल को गिरा रहे हैं तो मार्केट में आपको पुट साइड एंट्री लेनी है, और अगर ये मार्केट को गिरा रहे हैं यानी कि पुट को गिरा रहे हैं तो मार्केट किधर जाएगा, ऊपर जाएगा। और ऊपर इधर यहाँ समझ में आएगा आपको, देखिए कंफ्यूज मत करिएगा, उन्नीस हज़ार छः सौ पचास, उन्नीस हज़ार सात सौ, उन्नीस हज़ार सात सौ पचास, उन्नीस हज़ार आठ सौ, मतलब कि मार्केट इधर आना शुरू होगा। और ये जब जोर लगाएंगे, इधर वाले जोर लगाएंगे तो मार्केट इधर जाना शुरू होएगा, समझे बात को। तो यहाँ पे कोई कंफ्यूज मत करना आप लोग, ठीक है। उम्मीद है आपको पूरा पूरी मेरी बात समझ में आ गई होगी। तो जो नए बंदे, मैं फिर से बोलूँगा कि ज्वाइन करने के लिए आपको मेरा चैनल ज्वाइन करने के लिए आपको इधर आना है भाई। आप लोगों का वेलकम इस टेलीग्राम चैनल पे, आप इसका लिंक आपको मिल जाएगा मेरे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आप मेरे को ज्वाइन कर लेना।
और कोई क्वेश्चन होगा तो प्लीज़ मुझे को पूछना बेहिचक। और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप लोग किस टॉपिक पे अगला वीडियो चाहते हो स्टडी सेक्टर के लिए, आप मुझे कृपया करके बताएं, क्योंकि मैं थोड़ा कंफ्यूज रहता हूँ कि आपकी ज़रूरत क्या है। मैं लोगों की ज़रूरत के हिसाब से काम करना चाहता हूँ, क्योंकि अल-बल वीडियो तो मैं डाल दूँ, बहुत सारे वीडियो देखता हूँ मैं, कुछ भी बकलोली करके वीडियो डाल देते हैं भाई, और व्यूज़ देखोगे उसका तो आपका दिमाग उड़ जाएगा। जो जेन्युइन बात मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उसके व्यूज़ नहीं आ रहे, बट जो बकवास कर रहे हैं उनके बहुत सारे व्यूज़ है भाई। <laughs> तो उन नमूने से, नमूनों से मैं दूर रहता हूँ। मैं वैसा कोई काम नहीं करना चाहता कि हवा हवा में जो पर सो बात बोलता हूँ, बोल दूँ, दस हज़ार लगा के साठ हज़ार कमाओ, एक लाख कमाओ, बीस लाख कमाओ, तो फिर पता चला कि भैया आप भी तो वही चंपुओं के लाइन में आ गए जो चंपू लोग बकलोली करके खाली पैसा कमा रहा है यूट्यूब से, ठीक है। तो मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, बस मैं आपको बात यही बताना चाहता हूँ कि जो जेन्युइन चीज़ है वो आप मेरे से पूछो। यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि आपको अ, कैसे उस पर काम करना है। जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी strategy आपको चाहिए, जो भी आपको सीखना है, जिसकी जानकारी आपको नहीं है, प्लीज़ मुझे comment करना है। इस वीडियो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके, अ, इस चैनल को ज्वाइन कर रहे हैं, यहाँ पे मेरे को टेलीग्राम पे क्लिक करें, comment कर सकते हो, या तो फिर आप मुझे मेरे, अ, यूट्यूब के comment सेक्शन में ही comment कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। राधे राधे दोस्तों, बाय बाय, शुभ ट्रेडिंग।